तो फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है, मैं हूं विश्व। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Edge में अगर PDF फाइल ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं। उसमें क्या होता है, इस तरीके की एरर आपको दिखाता है, जैसे यहाँ दिखा रहा है आपको PDF reader is disable. ठीक है, Microsoft Edge के ऊपर इससे पहले भी कई इंपॉर्टेंट टॉपिक पे कवर कर चुका हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वीडियोस देख सकते हैं। तो कैसे ठीक करेंगे, हमको जाना है राइट हैंड साइड में, देखिए 3 डॉट यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये रहे 3 डॉट, इस पर क्लिक कर दीजिए। नीचे आपको ऑप्शन मिलता है सेटिंग का, ठीक है, ये रहा सेटिंग का ऑप्शन। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए तो सेटिंग का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सर्च में हमको लिखना है pdf, ठीक है। तो जैसे ही आप pdf लिखेंगे राइट हैंड साइड में बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, स्क्रॉल डाउन करिए और नीचे हमको ये ऑप्शन मिलता है pdf document का, ठीक, इस पर क्लिक कर दीजिए और इसको ऑफ कर दीजिए, ठीक है। ये ऑन दिखेगा आपको, इसको हमें ऑफ करना है, ठीक है, बस इतना ही करना है, इसको ऑफ करना है। उसके बाद हम वापस से चलते हैं अपनी pdf file पे, इसको यहाँ से क्रॉस कर देते हैं। ये देखिए ये है हमारी pdf file. अब जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये pdf file यहाँ पर ओपन हो गई, ठीक है।